श्री भक्तमाल में श्री जयदेव जी घ प्रसंग, जयदेव जी की पत्नी पद्मावती जी का पति प्रेम। श्री जयदेव जी की आज्ञा से राजा किंदो बिल्व आश्रम से उनकी पत्नी श्री पद्मावती जी को लिवा लाए। श्री पद्मावती जी रानी के निकट रनिवास में रहने लगी। एक दिन जब रानी पद्मावती के निकट बैठी थी, उसी समय किसी ने आकर के रानी को सूचित किया कि तुम्हारा भाई शरीर छोड़ करके देवलोकवासी हुआ और तुम्हारी भावजों में से एक सती होगी। ये सुनकर के रानी को अत्यंत आश्चर्य हुआ कि हमारी भाभी कितनी बड़ी सती साध्वी थी। श्री पद्मावती जी को इससे कुछ भी आश्चर्य नहीं हुआ। उन्होंने रानी को समझाया कि पति के स्वर्गवासी होने पर उनके मृत शरीर के साथ जल जाना उत्तम पातिव्रत सूचक है, परंतु अनन्य प्रीति की यह रीति है कि प्रीतम के प्राण छूट जाएँ तो अपने प्राण भी उसी समय शरीर को छोड़ करके साथ चले जाएँ। पद्मावती जी ने रानी की भाभी की प्रशंसा नहीं की। इससे रानी ने व्यंग करते हुए कहा कि आपने जैसी पतिव्रता बताई, ऐसी तो केवल आप ही हो। समय पा करके सब बात रानी ने राजा से कह करके फिर यूँ कहा, आप स्वामी जी श्री जयदेव जी को थोड़ी देर के लिए बाग में ले जाओ, तब मैं ये देखूँगी कि इनकी पति में कैसी प्रीति है। रानी ने, राजा ने रानी का विचार सुनकर के कहा कि ये उचित नहीं है। जब रानी ने बड़ा हठ किया, तब राजा ने उसकी बात मान करके वैसा ही किया। राजा के साथ जयदेव जी के बाग में चले जाने पर रानी को सिखाई हुई एक दासी ने आकर के पद्मावती जी को सुनाया कि आपके स्वामी जी भगवान जी के धाम को चले गए। ये सुनते ही रानी और सिंह बैठी हुई स्त्रियाँ दुख प्रकट करने के ढोंग को रच करके धरती पर लौटने और रोने लगी। ध्यान द्वारा जान करके थोड़ी देर बाद भक्त वधु श्री पद्मावती जी बोली, अजी रानी जी, मेरे स्वामी जी तो बहुत अच्छी तरह से हैं, तुम अचानक ही इस प्रकार क्यों धोखे में आकर डर रही हो?
रानी की माया का श्री पद्मावती पर कुछ भी प्रभाव नहीं हुआ, भेद खुल गया। इससे रानी को बड़ी लज्जा आई। जब कुछ दिन बीत गए, फिर दूसरी रानी ने उसी प्रकार की तैयारी करके माया जाल रचा। श्री पद्मावती जी अपने मन में समझ गई कि रानी परीक्षा लेना चाहती है तो परीक्षा दे ही देनी चाहिए। इस बार जैसे ही किसी दासी ने आकर के कहा, अजी, स्वामी जी तो प्रभु को प्राप्त होगी। वैसे ही झट पति प्रेम से परिपूर्ण होकर के श्री पद्मावती जी ने अपना शीर छोड़ दिया। इनके मृतक शीर को देख करके रानी का मुख कांतिहीन सफ़ेद हो गया। राजा आए और उन्होंने जब ये सब जाना तो कहने लगे कि इस स्त्री के चक्कर में आकर के मेरी बुद्धि भी भ्रष्ट हो गई। अब इस पाप का यही प्रायश्चित है कि मैं भी जल मरूं। श्री जयदेव जी को जब ये समाचार मिला तो वे दौड़ करके वहाँ पर आई और मरी हुई पद्मावती को तथा मरने के लिए तैयार राजा को देखा। राजा ने कहा कि इनको मृत्यु मैंने दी है। जयदेव जी ने कहा तो अब तुम्हारे जलने से ये जीवित नहीं हो सकती हैं, अतः तुम मत जलो। राजा ने कहा, महाराज, अब तो मुझे जल ही जाना चाहिए, क्योंकि मैंने आपके सभी उपदेशों को धूल में मिला दिया। श्री जयदेव जी ने राजा को अनेक प्रकार से समझाया, परंतु उसके मन को कुछ भी शांति नहीं मिली। तब आपने गीत गोविंद की एक अष्टपदी का गान आरंभ किया। संगीत विधि से अलाप करते ही पद्मावती जी जीवित हो गई। इतने पर भी राजा लज्जा के मारे मरा जा रहा था और आत्महत्या कर लेना चाहता था। वह बार बार मन में सोचता था कि ऐसे महापुरुष का संग पाकर भी मैंने मन में भक्ति का लेश मात्र भी नहीं आया। श्री जयदेव जी ने समझा बुझाकर राजा को शांत किया और बिंदु किंदो बिल्व ग्राम को चले गए। श्री प्रियादास जी ने इस घटना का अपने कविताओं में इस प्रकार वर्णन किया है। गे जान लिवाए ले आए कवि राज राज तिया, किया ले मिलाप आप रानी डींग आई है। मरियो एक भाई वाकी भईयो भुजाई, सती को अंग कांटी को कूदी परिधाई है।
सुनत ही नृप बधु निबट अचंभो भयो। इनके न भयो फिरी कहीं समुझाई है, प्रीति को न रीति ये बड़ी विपरीत अहो। छूटे तन जबे प्रिया प्राण छूटी जाई है। ऐसी एक आप कही राजा सो यो बात कही, लेके जाओ बाग स्वामी नेको देखो प्रीति को। निपट बिचारी बुरी देत मेर, मेरे करे छुरी, तिया हठ मानी करी वैसे ही प्रतीति को। आनी कही आपू पाए कहीं यही भांति आए, बैठी डिग तिया देखी लोटी गई रीति को। बोली भक्त वधु आज वे तो हैं बहुत नीके, तुम कहाँ औचक ही पावती हो भीति को। भई लाज भारी पुनि फेरी के संवारी दिन बीती गए, कौस जब तब वही किनी है। जानी गई भक्त वधु चाहती परीक्षा लियो, कही अजु पाए सुनी तजी देह भीनी है। भयो मुख श्वेत रानी राजा आए जानिए, रची चिता जरो मति भई मेरी हिनी है। भई सुधि आपको सो आए बेगी दोरी यहाँ, देखी मृत्यु प्राया नृपो कहियो मेरी दीनी है। बोलियो नृप अजु मोही जेरी बनत अब सब उपदेश लेके धूरी में मिलाई है। कहियो बहु भांति एपे आवती न शांति, केहु गाई अष्टपति सुर दियो तन जायो है। लाजनी को मारियो राजा चहे अपघात कियो, जियो नहीं जाती भक्ति ले सौ न आयो है। करी समाधान निज ग्राम आए, किंदु विल्लू जैसे कछु सुनियो यह परचे ले गायो है।